ओम शान्ति गुड़ मॉनिंग अजमकर सक्रान्ति के भी बहुत-बहुत शुब कामना हैं बदाईयां अज इस मोके पर बाबा हमें बहुत सारे वर्दान दे रहे हैं शिक्षाएं दे रहे हैं वाइदे कराए रहे हैं फाइदा कर लेने की विदियां बता रहे हैं और हमें जो सच्चे दिल से और बापया परिवार के सनेही बन मेनत मुक बनने का वाइदा करो और फाइदा उठाओ कल हमने देखा कि जितना जो स्व्मान धारी होगा उतना ही सर्व को सम्मान देने वाला होगा जहां स्व्मान होएगा वहां दे अभिमान स्वतही समार्थ हो जाता है फिर ये भी कल बावने बताया कि हम अनभवी भी हैं जो बाप का सनी है वो चुम्बक है ऐसे ही बच्चे बच्चे भी सर्व किस नहीं बनें और जो दिल किस नहीं होते हैं बाब किस नहीं होते हैं सर्व किस नहीं अपने आप बन जाते हैं बाबने ध्यान किजवाया कि किसी भी सब्जेक्ट में मेहनत लगती है, तो इसका मौलकान है, दिल का समय में कहीं न कहीं लिख रहे हैं। रहेगा और मेनस से बच जाएगा बाबने युक्ति बताई कि जो वाइदे कि हैं उनका फायदा उठाने के लिए रिवाइज करो और दोनों का बैनस का चार्ट बनाओ फिर बाबने दो शब्दों बे विशेश कल ध्यान किछ वाया निमित और निर्मान इसमें मैं और मेरा प सफल करो सब को सफल करना है इसके बारे में वर्दान भी देते वे बताते वे फिर कहा कि हमें बोल में शिक्षा के साथ क्षमा भी योज करनी है और आगे बाबने हमारे आदी संसकार देव संसकार को इमर्ज करने के लिए कहा कि हमें दिल खुश रहना है और दिल शिकस्त नहीं होना क्योंकि हम सब समाधान शरू है अब आगे हम बाबा के मावाक्यों को ही आगे बढ़ते हैं आगे बाबा मिल रहे हैं आप जो सत्तरवा वर्ष मनाने जा रहे हो यह समचार भी सुना विदेश भी तियारी कर रहे हैं और देश वाले भी तियारी कर रहे हैं यही मीटिंग की है ना तो बाप दादा इस सत्तरवें वर्ष को किस विदी से मनाना चाहते हैं, मेटिंग का ही टौपिता न, सबी को मनाने का उमंग है न, बाबा पूछने उमंग है, माताओं को, डबल विदेश्यों को मनाना है, सेवा का प्रोग्राम तो आप बनाते ही हो और बनाएंगे भी, इस में तो होशियार हो, बाबा साइटिफिकर दे रहे हैं होशियार हो, बाप दादा ने देखा है, प्लैन बहुत अच्छे अच्छे बनाते हैं, बाप दादा को पसंद है, बाप दादा क्या चाहते हैं, देखो बाप की क्या चाहना है, बाप दादा सिर्फ एक शब्द चाह इस समय यह समय भी शक्ति है, कजाना है, सबको सफल करो. चाहे स्थूल दान, चाहे अलो की खजाने, सबको सफल करना है, सफलता मूरत का सैटिफिकेट लेना ही है, सफल करो, सफल कराओ. अगर कोई ऐसफल करता है तो बोल द्वारा शिक्षा नहीं बाबा सावधानी दे रहे हैं वे और वेविदी बता रहे हैं अपने शुब आउना शुब कामना और सदा शुब सम्मान देने द्वारा सफल कराओ शुब सम्मान, सिरफ शिक्षा नहीं दो, अगर शिक्षा देने भी पड़ती है, तो शिक्षा और ख्षमा, ख्षमा रूप बनकर शिक्षा दो, मर्सिफुल बनो, रहम दिल बनो, अंडरलाई, आपका मर्सिफुल रूप अवश्य शिक्षा का फल दिखाएगा, देखो, प्रवश्य शिक्षा देने लगते हैं, पहले नहीं काडते हैं, तो पहले फूक देते हैं, फिर टिंचर लगते हैं, तो आप भी पहले मर्सिफुल बनो, फिर शिक्षा दो, तो परभाव पड़ेगा, पावरफुल प्वैंट धारना का और विदी, नहीं तो क्या-क्या हो आप शिक्षा देने लगते हो, वह पहले ही आप से ज़्यादा शिक्षक है, सभी शिक्षक है ना, तो शिक्षक, शिक्षक की शिक्षा नहीं मानता, जो पॉइंट आप देंगे ऐसे नहीं करो, ऐसे करो, उसके पास कट करने के लिए 10 पॉइंट होंगी, इसलिए शिक्षा ख्षमा और शिक्षा साथ साथ हो, तो इस सत्तरवे वर्ष की थीम है, सफल करो, सफल कराओ, सफलता मूरत बन, सब सफल करो, डबल लाइट बनना है न, तो सफल कर लो, संसकार को भी सफल करो, जो ओरिजनल आपके आदी संसकार, देवताई संसकार, अनादी संसकार आत्मा के हैं, उनको इमर्ज करो, उल्टे संसकारों का संसकार करो, नोटाओ, आदी अनादी संसकार इमर्ज करो, अभी सभी की कंप्लेंड विशेश एक ही रह गई है, संसकार नहीं बदलते, संसकार नहीं बदलते, तो सत्तरवे वर्ष में कुछ तो कमाल करेंगे न, तो यह परिवर्थन की विशेश्ता दिखाओ, ठीक है न, सत्तरवे वर्ष में करना है न, करना है, करेंगे, या हुआ ही पड़ा है, बाप दादा पूछ रहे हैं, सिरफ निमित बना है, अच्छा, आगे बाप दादा सब भी बच्चों को देख, गीत गाते हैं, क्या गीत गाते हैं, वह, बच्चे, वह, अच्छा, अब ही क्या करना है, देखो, भगवान पूछ रहा है बच्चों से, स्नेह का सागर स्नेही बच्चों में से पूछ रहें अब क्या करना है सेवा का टन इंदोर जोन का है बहुत सेवाधारी आए है संग्ठन अच्छा है जो सेवा की दिल के स्नेह से सेवा की उसका फरत्यक्ष फल भी खुशी अनभव की पूछ रहे हैं बाबा खुशी मिली सेवा का फल है परत्यक्ष फल है खुशी और बविश्य सेवा का पुन्य जम्ह हुआ पुन्य का खाता बढ़ गया तो वर्तमान भी फल मिला बविश्य भी जम्ह हो गया अच्छा है हर जोन को चांस मिलता है विशेश चांस मिलने से वायू मंडल का फाइदा यग सेवा के पुन्य का खाता और सेवा में सर्व ब्रामनों से संबन संपर्क की शुर्य प्यार का नाता बढ़ता है तो बहुत अच्छा कर रहे हैं और कल से तो जाना भी शुरू हो जाएगा तो बहुत अच्छा किया सेवा का फल सदा के लिए बरके जाना बापदारा ने अंडरलाइन किया पॉइंट सदा के लिए बरके जाना अच्छा है माताएं भी हैं कुमारियां भी हैं सब सेवा धारी हैं पांडव तो हैं ही सेवा का चांस तो लिया अब तो जो वाइदा करके जा रहे हैं वाइदा करके जा रहे हैं उसका फाइदा विशेश सेवा के रिटन में देते रहे हैं वाइदे का फाइदा उठाना सिर्फ वाइदा नहीं फाइदा अच्छा आगे बाबा इंदोर और नडियाद होस्टल की कुमारियों से मिल रहे है नडियाद की थोड़ी हैं नडियाद की कुमारियां ठीक हैं बाबा पूछ रहे हैं स्वे उनती और सेवा की उनती दोनों ही हो रही है अच्छा है कुमारियां टेनिंग करती हैं और भी टेनिंग की कुमारियां आई हैं नडियाद वाले भी आगे आजाओ अच्छा इन सभी कुमार्यों ने चाहे नड़ियाद में हैं चाहे मदवन में हैं अब भी तो मदवन की है ना तो सभी ने लक्षे पूरा रखा लक्षे क्या रखा सफलता मूरत बनने का समस्या नहीं बनना समाधान मूरत बनना वायू मंडल के परभाव में नहीं आना अपने वायू मंडल का परभाव डालना इतनी ताकत भरी है ना आपको वायू मंडल की मदद नहीं मिले तो क्या करेंगे बाबा कुछ नहीं ऐसी परस्तिति आजाए तो क्या करेंगे अपना वायो मंडल दिखाएंगे ना, इतनी ताकत है, फिर तो ताली बजाओ, मुबारक हो, बहुत अच्छा, देखो आपका चित्र तो आ रहा है, वीडियो में देखें बाबा, यह फोटो निकल रहा है, तो बाप दादा हर मास आपके निमिद से रिपोर्ट लेगा, मुबारक भी देगा, क्योंकि सफलता मुरद सफलता के अधिकारी हो, तो सफलता के अधिकारी बनना है, है ना, अच्छा है, अभी एक बात की तो मुबारक है, जो हिम्मत रख करके आई हो, तो आप को हिम्मत के कदम पर बाप दादा, बाप दादा की पदम गुणा मदद है ही, दिल शिकस्त नहीं होना, दिल खुश होना, अगर कोई समस्या आवे ना, अब बहुत प्यारे वेदी बता रहे हैं, बात कुमारियों से कर रहे हैं, हम सब के लिए कर रहे हैं, अगर कोई समस्या आवे ना, तो उसी समय बाप के आगे रख देना, अपने दिल में नहीं रखना, बाबा आप लोग हम तो समाधान सब रूप हैं ठीक है अच्छे हिम्मत वाली हो और हिम्मत सदा रखती रहना अच्छा कटक में बहुत अच्छा मेगा प्रोग्राम रहा पुरी में भी बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ तो बाबा आगे बताते हैं प्रोग्राम तो सब अच्छे कर रही हो संदेश का जो कारिय करना है वैं संदेश तो सब को पहुँच रहा है संदेश सब को पता पढ़ता है कि ब्रह्मा कुमारियां भी है और ब्रह्मा कुमारियां यह करने चाहते हैं यह अभी मालूम पढ़ता है लेकिन बाप दादा की जो पुराने पुराने बड़े बड़े सेंटर चल रहे हैं उनके प्रती जो शुब आश है बावब शुब आश भी बता रहे हैं उलाना भी दे रहे हैं शिक्षा भी दे रहे हैं शुब आश है वै अभी तक पूरी नहीं की बाप दादा का उलाना है वारिस क्वाल्टी वैसेवा से ऐसे पुर्शारत में तिवर क्वाल्टी वैसे पुर्शारति तिवर क्वाल्टी वैसे पुर्शारति तिवर क्वाल्टी वैसे पुर्शारति तिवर क्वाल्टी वैसे पुर्शारति तिवर क्वाल्टी वैसे पुर लेकिन वी आईपी भी वी वी आईपी भी बन जावे वी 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 आईपी बन जावे वी आईपी नहीं रहे वी आईपी आईपी नहीं रहे तो के ब्राह्मन क्या है वी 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 आईपी ब्राह्मन जीवन का अनभव करे क्वांटी तो हो रही है अभी क्वांटी का गु को निकालना है हर एक जोन को चारो ओर के ऐसे उमिदवार आत्माओं की विशेश पालना कर समीप संबंद में लाना है प्लैन तो बनाते हो अभी इस प्लैन को तिवर गती दो क्योंकि कम से कम अपने राज्य के पहले जनम की पावरफुल संख्या क्या बाबा टार्गेट दे रहे हैं कि कम से कम अपने राज्य की कल जो अपना राज्य आने वाले ना पहले जनम की पावरफुल संख्या कभी-कभी आने वाले नहीं कभी-कभी नियम वाले नहीं पक्के जो विन वाले वन तारीक वन जनम में आने वाले हो ऐसा गुलदस्ता तयार करो पहले प्रजा भी बने चाहे प्रजा भी बने देखो प्रजा की क्या क्वाल्टी होगी वहाँ लेकिन प्रजा भी विशेश होगी प्रजा भी मालिक का अधिकार रखेगी क्योंकि पहले जनम की शोभा पहले जनम का भव का तो अलग होता है इमर्ज करो तो हर एक जोन अपने रिजल्ट निकाले प्रोग्राम तो बहुत अच्छा किया उसकी मुबारक हो बाप दादा उसको अच्छा समाईते हैं सफल करते हैं उमंग उसा में आते हैं और बड़ो-बड़ो के सम ý्का में आते हैं यह अच्छा कर ले लेकिन रिजल्ट निकालो सुप्रेम टीचर है ना रिजल्ट देखना चाते है क्या रिजल्ट देखना चाते हैं कम से कम डेड़ लाख लाख आते हैं उन में से कुछ तो विन करने वाले हो तो ऐसा प्रोग्राम बनाओ और पुराने सेंटर वारिस क्वाल्टी नए नए निकालो तो जो पुराने हैं उनको तो मुबारक मिलती है नए नए वारिस क्वाल्टी तयार करो रोयल फैमली रोयल संबंद संपर्क वाले भी तो चाहिए न अच्छा अब बाबा दिल करा रहे हैं सभी ने मेनत मुक्त का वाइदा तो किया है न सभी ने हाथ उठा के बाबा को कहा बाबा प्रॉमिस अच्छा फोटो निकालो अभी एक मिनट के लिए अपने दिल से इस वाइदे को दिड़ता का अंडरलाइन लगाओ अपने मन में पक्का करो एक मिनट हम डिल करते हैं अपने मन में पक्का करते हैं बाबा से जो मेनत मुक्त का वाइदा किया अब सने का सागर हमें दिल के सच्चे सनेयों को वर्दानों से बरपूर करें ऐसा मैसोस करें कि बाबा जो है मुझे ही ये वर्दान दे रहे हैं पावद रिष्टी दिष्टी में मुझे ये वर्दान दे रहे हैं सर्व चारों और के स्वमानदारी बच्चों को सदा बाप के दिल के सने ही सर्व के सने ही स्रिष्ट आत्माओं को सदा मेहनत मुख जीवन मुख अन्भव करने वाले तिवर पुर्शार्थी बच्चों को सदा वाइदा और वाइदे का फाइदा लेने वाले बैलेंस रखने वाले blissful बच्चों को सदा मोज में रहने वाले मोज में ओरों को भी रहने वाले ऐसे संगम युगी स्रिस्ट भाग गया के अधिकारी बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और दिलाराम के दिल की दुआएं सविकार हो याद प्यार और नमस्ते हमें ऐसा बनाने वाले बाप दादा को भी मीठी मीठी याद प्यार नमस्ते गुड मॉर्निंग और शुक्रिया अब बाप दादा दादियों से मिल रहे है ठीक है न सभी आप लोगों को देख कर खुश होते हैं बाप और बच्चों दोनों को देख खुश होते हैं दोनों समान बाप समान दोनों समान सभी के सिखिलत दे हो सभी का दादियों से विशेश प्यार है न बहुत प्यार है क्योंकि जो निमित बनते हैं जो निमित बनने वाले के उपर जिम्मेवारी भी होती है तो उसने भी इतना होता है क्योंकि सब के प्यार और दुआओं की उनको जीवन में लिफ्ट मिल जाती है कोई किसी भी तरीके से निमित बनता है तो उनको प्यार और दुआओं की जीवन में लिफ्ट बन जाती है आप भी निमित बनते हो उनों को भी लिफ्ट मिलती है लेकिन लिफ्ट के गिफ्ट को कायम रखें तो बहुत फाइदा हो सकता है बाबा यह एक एक एक्स्ट्रा वर्दान मिलता है क्या वर्दान मिलता है नोट करना हम सब इसी रहा पर हैं किसी भी कारिय में इश्वरिय कारिय में व्याईवाय यग सेवा में जो निमीत बनता है उनको दुआएं और प्यार दोनों की लिफ्ट में देती है। प्यार एक ऐसी चीज़ है जो क्या से क्या बना देती है? आज दुनिया में भी किसी से पूछो क्या चाहिए? कहेंगे प्यार चाहिए शान्ती चाहिए यह भी प्यार से मिले तो प्यार आत्मिक प्यार सबसे स्रेस्ट है बाबा सबूत भी देख रहे हैं और हमें बता भी फ्रांस वालोंने बहुत याद दी दादी बता रही होगी बाप डादा भी बच्चों को विशेश सेवा में परिवर्तन की मुबारक देते हैं परिवर्तन किया होगा मार्क ने बहुत मेहनत की है खास मुबारक हो ताली बजाओ, वो तालीयों की आवाई सोनो, जब बाबा बोलते हैं और देखो, तो जो पुराना गौर्मेंट का रिकार्ड था, कल्ट का, वह सभी जगह मिट जाएगा, अच्छी हिम्मत रखी, हिम्मत की मदद मिलती है, दिल से योग किया न, क्योंकि कोई भी कारे को सफल करना है, तो बाबा और दादियां यही कराते थे, योग करो, योग करो, बड़ी दादी तो यही बोलते थे, योग करो, तो योग कफल मिला, बल मिला, बाब दादा भी खुश है, परिवार भी खुश है, तब तालियां बजाई न, दादी जिसे बाबा पूछ रहे हैं, द तबीए ठीक है, भुखा रहे है क्या? यह तो बहादूर, यह है जो बहादूर है, देखो ठंडा है यह गरम है, खेल दिखा रही है, तबीएत की कमजोरी हो जाती है, अभी तो ताकत आ रही है, सबी को कहो मैं ठीक हूँ, बोलो ठीक हूँ, दादी बोली भिल्कुल ठीक हूँ, सबी का प्यार है ना, देखो साकार अव्यक्त हुए और व्यक्त में निमित बनाया, एसे टाइम पर निमित बनना, कितनी हिम्मत की बात है, ऐसे टाइम पर हिम्मत दिखाने वाले को सारी आयू तक मदद मिलती है अच्छा ओम शान्ति बहुत बहुत शुक्रिया बाबा पूरे परिवार का अब एक मिनिट के लिए साइलेंस में रुकेंगे फिर अपने पॉइंट रखेंगे झाले के लिएफ़िवार के लिए एक मिलती है कि अभी हम अपने पॉइंट शेर कर सकते हैं अभी हम अपने पॉइंट शेर कर सकते हैं ओम संथी डिदी बाबा ने कहा कि सफल करो सफल बनो जो भी खजाने है सकतिया है संकल्प है बोल है कर्म भी सकती है यह समय भी सकती है खजाना है सब को सफल करना है चाहे स्थूल धन चाहे अलो की खजाने सब को सफल करना है सफलता मूर्थ का साथिपिकेट लेना ही है सफल करो और सफल कराओ बाबा ने कहा कि अगर कोई असफल करता है तो बोल दरा सिख्या दरा नहीं अपने सुब भवना सुब कमना और सदा सुब समान देने दरा सफल कराओ सिर्फ सिख्या नहीं दो अगर सिख्या देनी भी पड़ती है तो ख्यमा और सिख्या ख्यमा रूप बनकर सिख्या दो अपका मर्शिफुल रूप और सिख्या का खोल दिखाएगा ओम संटी तैंकियू बाबाब कि जो उरिजनेल हमारे संसकार है अनादी संसकार आदी संसकार देवताई संसकार तो उनको इमर्ज करो क्योंकि अब समय प्रमा हमें अपने पुराने संसकार हमारे खतम हो जाने चाहिए और देवी अगुण धारण होके ताकि हम अनादी संसकार जो नेराकारी अवस्था तो इस पॉइंट बिंदुरूप का अभ्यास जो हम कर रहे हैं उसको बढ़ा हो और देवताई संसकार की सूला कला संपून वाले और मुस्कराहाट हो चेरे तो जैसे देवताई संसकार है तो वैसे अगर हम प्रेक्टिस करेंगे क्योंकि बाबा कहते हैं बहुत काल का अभ्यास चाहिए तो ये समय प्रमान अभी बाबा के इशारे है तो इस पे हमें अभ्यास करना है ओम शांती ओम शांती अज हमारा प्यारे बाबा ने बताया इम्मत के खदम पर बाब दाद का पदमा गुन मदद है समस्या हावे बाबा का हागी रख दीना बाबा आप लो हम तो समाधान सुरूप है ऐसे इम्मत रखना तेंक यू बाबा ओम शांती ने का अगर कोई करता है तो भू क्थिश्चा दोरा नहीं आपने चुप भाउना देने द्वहाद सफल कर आओ शिप्छा नहीं अगर मेंस2 और सिग्षा सुप्रूंन दो आपका मरसी फुल रूप अवस्य सिक्षा का फल्क दिखाएगा ओम शान्ति आज प्यारे बाबने का कम से कम अपने राज्य के पहले जन्व की पावफुल संक्या कभी-कभी आने वाले कभी नेम वाले नहीं पक्के जो विन करने वाले वन तारिक वन जन्म में आने वाले हो ऐसे गुल्दस्ता त्यार करो, ओम शान्ती. सफल करो और कराओ, संसकार को भी हम सफल करना है, उल्टे संसकार करने के लिए एक विदी बताई, अधी अनाधी संसकार को इमर्ज करना, सो और हम क्या कर सकते हैं, उल्टे संसकार को संसकार करने के लिए, आप सभी काउं सा विदी अपनाते हैं? ओम शान्ती, सपल्ता मूर्थ बनने का समश्या नहीं बनना है, समादान मूर्थ बनना है, ओम शान्ती. प्रवान के संसकार है इनको बिल्कुल जला जब वह बीज रूप स्थिति में ही होता है जब भी कोई संकल्प आता है या कोई पुरहने संसकार की बात चलने लग जाता है कुछ संकल्प चलते हैं थो गारं भीज रूप स्थिति हो जहए तो भाब वह बोलाया कि बीज के साथ ऐसे संसकारों को पुराने संसकारों को ऐसे जला दो जिससे कोई पत्ता और संकल्प उकुए पत्ता और कर्म झाली ईळाली भिलकुल रहिजार सालसत मेंने निकले ढूर को उसी अपने अधी अनदी संसार नो एम शांती अधी अनदी संस्कार हमारे तब हमर्ज होगे है जब हर समय हर सेकंड हमारे से सफलता मिलेगी कि हमार से कोई भी गलती होती है तो हम उस गलती को सोचते कि फिर हमारे संकल्प चलने लग जाते हैं तो आदी अनादी संसकार हमारे इंवर्ज तभी हो सकते हैं कि हम अपने उपर बहुत अटेंशन दे हम अपने हर घंटे में चेक करें कि आज हमने एक घंटे में जो संकल्प और फिर सोमान चेंज करेंगे तब जाके बारवारी संसकार बनाएंगे अपने आपको बिजी रखेंगे स्थूल रिती, शुक्षम रिती सेवाव में किसी भी तरह से लिखेंगे सोमानों को तब जाके हमारे आदी संसकार इमार्ज हो जाएंगे, ओम शांती ओम शांती यहां पे हम जो स्रेष्ट संकल्प करते है उसमें हमारे को पूरन ता लानी है मतलब उसको पूरन रिती से हमारे को वो धारन करना है क्योंकि हमारे जो पिछले संसकारों की प्रबृती होती है जो हीन भाबनाई होती है जहां पर हम किसी के दोश दुर्गन देख करके उसे त्याग नहीं करते त्याग और तपस्या जो बाबा ने बता है किसी के दोश दुर्गन देखने की वजाए अगर हम सद गुन अपनाने लगे और वो मन में संकल्प करना चाहे संकल्प करके फिर बीज के साथ जुड़ करके जो हमारे श्रेष्ट संकल्प को पूरा करने के लिए जो बाबा हमें विशेश उर्जा देते हैं उसको शक्ती में परदान करके उसकी जो पराने संस्कारों की क्योंकि यग्य यही है कि अपने पिछले धोष दुर्गन और पुराने संस्कारों की आहती देना है तो पूर्न आहती तभी के साथ ही जब हम बाबा के सामने वो संकल्प रखते हैं और सुभा उठकर शाम को जो भी हमें यग्य करते हैं दिन में जैसा भी हमारी जो दिन चरिया है उसी साथ से उसको पूरन संपूरन पूरनता से उसको यग्य में स्वाहा करना है क्योंकि इसमें जो यग्य हम पहले भी करते थे जैसे भगति मार्ग में भी वहां पे भी लास्ट का जो हमारा एक संस्कित का वर्ड होता था कि पूर्णमद हा पूर्णमिदम पूर्णात पूर्णमुद पूर्णता की और जब हम अपने को ले जाते हैं अपने आत्मा को संपूरन बनाने के लिए तो हमारे ये जो नियम होते हैं उन नियमों को हमें अपनाना पड़ता है और समय प्रति समय परस्थितियों को देख करके उन दोश दुर्गुनों को स्वाहा करना पड़ेगा ओम शांति ओम शांति शफल करो शपल कराऊ खजाना शक्ति इस्तूल खजाने सब को सफल करो सफलता का साठी पर लेना है तो शुब भाबना शुब कामना द्वारा सफल कराऊ मझीफुल बनो आपका मझीफुल बनना जरूर्फल दिखाएगा ओम शांति जब सत्यूगी आत्मा हूँ, जब सत्यूगी आत्मा जब हम यह स्वमान में रहते हैं, तो सत्यूगी जो कॉलिटी से, वो इमर्जोगी, जैसे बाबा कहते हैं, स्वमान की सीट पर सेट रहूँ, तो साथ साथ हमें यह भी इस समय संगम पर हमें यह भी बुद्धी में आती है, कि सत्यूगी के लायक हमें बनाने वाला कॉन, स्वम परमात्मा, तो जब हमें यह स्मृति आती है, तो वो कॉलिटी इस पर आती है, अनादी और आदी के जो कॉलिटी से वो भी आ जाती है, बु बाबा यसलिए किते स्वामानु को यूज कर, कि मैं सत्य होगिया आत्मा हूँ, ओम शंति बाबा ने हमें एक युक्ति बताई है, अपने संस्कारों को चेंज करने के लिए, बाबा ने कहाए कि अपने जो संकल्प है, या वचन है, जो करम है, उनको चेक करो, कि इसके साथ कंपेर करो, बाबा के साथ, कि बाबा जो मेरे संकल्प है, या करम या संबन्द जो जिसमें आते हैं तो अगर हम उस तरह से चेक करेंगे तो हम फिर उसको रिलाइज कर तो चेंज कर सकूँए ओम शांती आजसे पुराने संसकार पे चर्चा हो रही सभी भाई बेनों ने बहुत अच्छा शेयर किया तो इसमें घ्यान की बात अगर है कि हम देवे गुन की इस पार्ट क भी बहुत सारी बुक्स हैं और आजकल एक ग्रुप पे भी जो देवे गुनों का है तो उसे भी विशेश कर दिये देवे गुनों पे ही काफी सारी अव्यक्त मुर्ली के जो पॉइंट्स हैं वो शेयर कर रहे हैं बाई बैन और बाकी जो 63 जन्मों के पुराने हमारे संसका हैं वो यूग अगनी जो आमड़े ती यूग अगनी करते हैं तो उसी से भी जरूप इस्थिति में होकर तबहस्त मह झाथे हैं और अगर जोब ऑबही जाते हैं तो बाबा को पत्त लिखो कि हमारे Сंसकार नष्ट हो और फिर तीसरा यह भी सकते हैं कि जब हम जिसे संबंद में आते हैं लौकिक्ता में तो हमारा अगर एकदम से रियक्शन हो जाता किसी ने कुछ कहा तो हमने रियक्ट कर दिया तो उस चीज के हमें मैसूस्ता होगी मैसूस्ता होती है तो फिर हम कोशिश करते हैं कि next time उसको हम change करेंगे तो इस तरह अपने उपर काम करना तो ओम शांती ओम शांती अम बाबाय ने इस मूर्ली में कहाएगी सिर्फ दो सब्द याद रखना है निमित्त और निर्मारकर्ण इसमें मैं मेरा दोनों ही खतम हो जाएगा निमित हूँ और निर्माकर्ण बनना ही है इससे हमारा संसकार को संसकारों का संसकार हो सकता है तब हम सुचते कि मैं निमित हूँ निमित हूँ और निर्माकर्ण बनना है ओम शांती ओम शांती सबी बाते जो सबने अच्छा-च्छे शेयर किये बहुत अच्छा है इसमें बस एक ही शब्द यार रखना है अटेंशन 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 तो सर्टनली कई चीजें हम भी फील करते होंगे कि हमने जब धिरंतर अटेंशन रखा तो सदागाल का संसकार बन गया काफी परिवरतना आया होगा हम भी चेक करेंगे बस यहां यहां पर अपशकता है सारी वीदियो के साथ साथ साते अटेंशन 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 गयान का होटोप चाहे योग का होगा होगा है त brow Step आम शांति श्रीदेवी सिस्टर अब कुछ के ना चाहते हैं? गीता सिस्टर अब बोले हैं आम शांति जिदी बाबा बोला जे मार्शिबल बन रेहन दिल बन शेवा करो आमादर तीशुट्टु जन्म जे आमादर जेशे देहा भानाची समस्तो से घुलू जयोगोगणिते बश्म करो आर मुले चानि जे आमारा जुदी बाबार सिमद्पर एभं बाबार सिमद्पर एभं बाबार जुदी आगा ओनुशरी आमरा चोली तह यले आमरा वनादे आदी सोूरुप ऊम्यास कुस्ट थे पाड़बू रहे हम भीकर्म करना बंद करेंप अ किसी को देखते हें तो आत्मे कदरस्ट रहें विषेशे ता उनको ही देखे है, हमारा सोच पर हम attention दे, कैसे हमारा सोच है, देने का समस्कार है, या लेने का समस्कार है, यह सब हम checking करते हुआनगे पुषण कर परिवत्ति होगा, जैसे महारी की नहिते हा कहा, attention रखना है, important बात, इसे से हमारा पुराना अपस्वाव संसकार कतम हो जाएंगे और देखना भी है हमारा अंदर काउं सा अवगुन है उसी भी परसे नहीं चाहरे हैं उसको भी हम देखना उस पर भी हम चिंतन करना उसको कैसे मिटाना है हम इसी का भी हल्प ले सकते हैं सबसे का भी हल्प पहले लेने हैं आइसे हमेरा पुराना सुबाव संसकार के कतम करना जीवन रश्मी आप कुछ कहना चाहते हैं तो योगनित्रा का शेष बताते हैं तो योगनित्रा में अगर हम भ्यास करें तो उसमें भी हम सीधा सब्कॉंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् संसकार जयाते हैं संसकार जो ठ staring नाइंटी पर संसकार सब्कॉंट्ट्ट्ट सबकॉंट्ट्ट्ट्ट्ट울 तो योग नित्रा की कोई भी टेक्निक यूज़ कर सकते हैं, सचिन भाई की लासे हैं दो तीन उस पर, तो उससे भी बहुत फाइदा नहीं पर उतने आधियनारी संसकारों को जल्दी बज़ कर सकते हैं, हम शान्ति हाँजे, बहुत अच्छा, आज हम हमर्प यही लेंगे, सफल करना है, यह याद रखेंगे, बाबाने कहा न, सफल करो, सफल करावो, सफलता मूर्थ बनो, सब सफल करो, हम संफूर्ण बनना है, तो सफल कर लो, है न, हम संफूर्ण बनना है, तो सफल करना ही है, हमारा श्वाद, समय, संकल्प, संसकार भी सफल करना है, इसलिए बाबाने कहा, अपने ओरिजनल आधि संसकार, धेवता संसकार, अनाधि संसकार को इमर्ज करो, सो आधी अना अधी संसकार को हम सारे दिन में इमर्ष करेंगे सो जाद से जाद हम निराकारी स्थिति का अभ्यास करेंगे और देवता सुरूप का संसकार देवता सुरूप का हम अभ्यास करेंगे आज हम सफल करना हैं करना ही है ये नारा लगाकर हम सफल करना है देना है सबको बाबा ने कहना शिक्षा देना है तो भी कैसा देना है शुब भावना, शुब खामना से देना है समटेम बात से हम शिक्षा करें तो बोल से वो नहीं चलेगा इसलिए बाबा ने क्या कहा शुब भावन, शुब कामना द्वारा सफल कराओ आज हम यही ओमर कलेते हैं सफलता मूरत बनना है हमें सफल करना है इस लक्ष से हम सारे दिन को बिताएंगे विजय भाई जी आप हम योग कराएंगे दो दिन मुट यह देदे ओम शान्ती ब्रकुटी के मद्दे चमकती हुई सनेही सरू आत्मा हुँ सनेहे सनेहे में सनेहे के सागर बाब दादा का आवान करते हैं बरम धाम से शे बाबा सनेह का सागर नीचे आ रहे द्रमा बाब के सुक्षम तन में परवेश करते सारे ब्रह्मा अंड में सने की किर्णे फैलते हुई आरे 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 सने बरी द्रिष्टी प्यार बरी द्रिष्टी में आत्मा हो गए और बाबा बाब दादा मुझे उड़ा करके ओम शांती बावन वहां से बाब दादा खुद चार धाम की आत्रा कराएं दीरे दीरे पांड़ा भवन में परवेश किया परवेश करते मुझ आत्मा को दू नन्ने नन्ने फरिष्टे सुक और शांती के लेने आ गएं इशारे कर रहे हैं सने सागर बाबा के कंब्रे में बुला रहे हैं बाबा के कंब्रे में बाब के सामने पहुंच गए दृष्टी दृष्टी में बाबा बाब समान बच्चों को याद करा रहे हैं वाइदे का फाइदा लेने वाले बच्चे आ गए दृष्टी लेते रहें और बाबा का किर्णो बराहात मुझे सिर पर रख फिर हम बाबा की कुटिया में आ ले हैं जैसे कुटिया से एंटर करने लगे बाबा इशारे से अच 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 बाबा कहने लगे निमित बच्चे निर्मान बच्चे आ गए रिलाइज करो और रिवाइज करो फिर में आत्मा दीरे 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 सुक्षम रूप में शांती स्थम के आ गया जहां स्वम बाब दादा बाएं फेला करके हमें इंतजार कर रहे हैं बाबा की द्रिष्टी पढ़ते ही हमारा संपन सरूप सामने आ गया और हम स्वम को शक्ती सरूप शांती सरूप स्टेज में आ गया पिरम हिस्ट्रियाल में आएं वहां तो बड़ी मैफिल लगी थी बाप दादा और हमारे पूरवज दादियां एक एक हमारा पूरवज फूलों से वर्शा कर रहे हैं और उन फूलों में मैसेज आ रहे हैं खजाने सफल करने वाले कहीं से आ रहे हैं शक्तियां सफल करने वाले कहीं से आ रहे हैं कोई दादिय से आ रहे हैं बोल सफल करने वाले सफल करने वाले मम्मा ने एक एक बच्चे के गले में माला डाले माला पर लिका था समाधान सरूर और बाबा ने एक माला डाले सफल ता मूल फिर में दीरे दीरे बाहर आ गया ओम शांति भवन में बाप डादा इंतजार कर रहे थे उनकसा दीरे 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 अपने साकार बतन में आप शांति शुक्रिया बाबा शुक्रिया रवानी पर थे आप सबको कॉल में जुटने के लिए बहुत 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 तन्यवाद ओम शांति है रग्रेटे अपी माकर संक्रांति आप सब गुद्ध शांति बुद्ध भछ्वत खिर वंकर संक्रांति बढाबा कि राजा बच्चे ओम शांति हिए अजन्थ आप्संद्ध शांति